Zomato delivery boy पर पंच मारने का आरोप लगाने वाली महिला हितेशा चंद्राणी ने बेंगलुरु शहर छोड़ दिया है। हितेशा ने सोशल मीडिया के जरिए बताया कि उसने सुरक्षा कारणों से बेंगलुरु छोड़ने का फैसला लिया है। बेंगलुरु के जोमेटो delivery बॉय कामराज और महिला ग्राहक हितेशा चंद्राणी का मामला सोशल मीडिया पर छाया हुआ है। इस बीच मामले में एक नई जानकारी सामने आई है। हितेशा ने बेंगलुरु शहर छोड़ दिया है। हितेशा ने सोशल मीडिया के जरिए बताया कि उसने सुरक्षा कारणों से बेंगलुरु छोड़ने का फैसला लिया है। हितेशा चंद्राणी का कहना है कि उसके घर का पता लीक हो गया था, ऐसे में उसने बेंगलुरु छोड़ने का फैसला किया। बकौल हितेशा, बेंगलुरु मेरे घर जैसा है, मुझे शहर बेहद पसंद है। मुझे गलत समझा गया। जांच एजेंसियों द्वारा निष्पक्ष जांच से ही सच्चाई सामने आएगी। अपने बयान में हितेशा कहती हैं कि घटना के बाद से सोशल मीडिया पर ट्वीट, पोस्ट और बयानों के माध्यम से उन पर हमला किया जा रहा है। यही कारण है कि मैंने बयान जारी कर अपनी बात रखने का फैसला किया। हितेशा चंद्राणी ने अपने बयान में कहा कि जब से घटना घटी है, मुझे परेशान किया गया, दुर्व्यवहार किया गया, मेरी जान को खतरा है। मेरी बात रखने के लिए मेरे पास कोई पीआर एजेंसी नहीं है। मुझे अपनी नाक पर चोट के लिए डॉक्टर के पास तक जाना पड़ा। मुझे और मेरे परिवार का नुकसान पहुंचाने की धमकी दी गई। बता दें कि बीते दिनों हितेशा चंद्राणी ने एक पोस्ट शेयर कर Zomato delivery बॉय कामराज पर आरोप लगाया था कि उसने फूड डिलीवरी के दौरान उसके साथ बदतमीजी की और चेहरे पर पंच मारा। इस हमले में उसकी नाक पर गंभीर चोट आई। वहीं delivery बॉय कामराज का कहना है कि जब वो महिला के घर पेमेंट लेने के लिए पहुंचा तो हितेशा मुझसे लेटाने को लेकर झगड़ा करने लगी। Delivery बॉय के मुताबिक हितेशा ने उसे पैसे देने से इनकार किया तो कंपनी ने खाना वापस लाने को कहा, लेकिन उन्होंने खाना वापस नहीं दिया। इसी दौरान उसने जब चप्पल से मारने की कोशिश की तो जब वह खुद को बचा रहा था तब लड़की का हाथ खुद ही उसके मुंह पर लगा और रिंग से चोट लग गई।